नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। 15 जुलाई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। थोड़ी सी वीडियो आपको लेट मिल रही है, लगभग साढ़े आठ बजे, या हो सकता है उससे थोड़ा ज़्यादा आगे। उसका रीज़न ये है कि इंटरनेट कनेक्टिविटी गई हुई है, मुंबई में पानी बरस रहा है और जब पानी बरसता है तो यहाँ पे ब्रॉडबैंड कनेक्शन कट जाता है और एक डेढ़ जीबी की वीडियो मोबाइल के फोर जी से अपलोड करना तो अपने आप में भैया माशाअल्लाह काम है, बिल्कुल ही दिमाग ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए थोड़ा सा लेट हो गई ये वीडियो। वैसे तो मेरे टारगेट रहता है आठ बजे से पहले पहले आपको ये मिल जाए, लेकिन जब इस प्रकार की कनेक्टिविटी इशू आते हैं तब बात हाथ से बाहर चली जाती है। चलिए कोई नहीं, शुरुआत करते हैं। पहला आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है making welfare conditional is a stamp of coercion. इस आर्टिकल को लिखा है सुहरीत पार्थसारथी जी ने, एडवोकेट है मद्रास हाई कोर्ट के। देखिए, इनका ये बोलना है कि जो उत्तर प्रदेश सरकार का ये जो स्टेप है कि भाई पॉपुलेशन कंट्रोल पॉलिसी लेके आए हैं और इसके थ्रू इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स देके लोगों को बच्चा पैदा करने से रोकेंगे, ये पॉलिसी सक्सेसफुल नहीं है। और इस पॉलिसी को सक्सेसफुल ना होने के लिए इन्होंने तीन चार सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स को कोट किया है। एक जजमेंट तो उन्होंने पुत्तुस्वामी जजमेंट कोट किया। पुत्तुस्वामी जजमेंट का क्या लॉजिक है वो मैं आपको बताऊंगा। तो पुत्तुस्वामी जजमेंट, उसके साथ साथ international conference on population and development programme of action 1994, उसके साथ साथ SuchitaSrivastavaandAnrvsChandigarhAdministration वाला जजमेंट सुप्रीम कोर्ट का, और एक और जजमेंट है जिसका नाम है आपका Javed and others versus state of Haryana and others. ये कुछ जजमेंट्स को कोट करके यहाँ पे ऑथर नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के अगेंस्ट बात कर रहा है, उत्तर प्रदेश का जो पॉपुलेशन कंट्रोल बिल आया उसके अगेंस्ट बात कर रहा है। तो इनकी बात भी सुन लेते हैं, देखते हैं इनकी बात में कितना दम है। हाँ, सिर्फ हम वही पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। देखिए, मैं आपको यहाँ पे दोबारा ये नहीं बताऊंगा कि इस पॉपुलेशन पॉलिसी में क्या है, वो मैं पहले बता चुका हूँ। उसके लिए ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है, आप इस वीडियो को जाकर देख सकते हैं, how Uttar Pradesh is planning to control its population. हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने देखी भी हो। तो I will not going to tell, मैं आपको इसके प्रोविजंस नहीं बताऊंगा। मैं जो यहाँ पे ऑथर क्रक्स बता रहा है कि भाई कौन से सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बेसिस पे जस्टिफाइड है, नहीं जस्टिफाइड है, सिर्फ इतना बताऊंगा। फिर एक और आर्टिकल आज छपा हुआ है, ये आर्टिकल मैं कहूंगा काफी अच्छा है। इस आर्टिकल के रिस्पेक्ट में आपको काफी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। किस कंटेक्स्ट में, तो देखिए Brexit हुआ है और यूनाइटेड किंगडम ने यूरोपियन यूनियन को छोड़ दिया। अब यूनाइटेड किंगडम के यूरोपियन यूनियन को छोड़ने से यूनाइटेड किंगडम के लिए, यूके के लिए, लंदन के लिए कितनी परेशानियां यहाँ पे खड़ी हो रही है उसके बारे में बातचीत की गई है। और जबरदस्त परेशानियां इस समय पे यूके की पॉलिटिकल सोवरेनिटी तक खतरे में है। एक ऐसा देश जिसने पूरी दुनिया पे राज किया है वो खुद आज की डेट में मिल के टिका रह चाहे। स्कॉटलैंड में आवाजें उठ रही हैं इंग्लैंड से अलग होने की, आयरलैंड में तो आवाजें उठ ही रही हैं। तो इसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे कि भाई Brexit से इंग्लैंड को एक्चुअली में कितना नुकसान हुआ है, ठीक है, पॉलिटिकली भी और इकोनॉमिकली भी, इन दोनों चीजों को देखेंगे। और अभी भी जो नेगोशिएशंस चालू हैं उनमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है।
फिर जो केपी शर्मा ओली और विद्या देवी भंडारी वाला इशू ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ, दोबारा डिस्कस नहीं करूंगा। फिर रैंपिंग अप सप्लाई, भैया वैक्सीनेशन रेट्स अभी के लिए जो नॉर्मल से भी नीचे आ गए हैं वैक्सीनेशन रेट्स के रिस्पेक्ट में, पहले कितने तेज थे, अभी के समय पे कितने चल रहे हैं, इसके बारे में एक दो स्टैटिस्टिक्स दिए हुए हैं, तो इस आर्टिकल को मैं आपको समझाऊंगा। इसके बाद एक और आर्टिकल डिस्कस करूंगा और वो मुझे जो इंपॉर्टेंट लगा वो है Pseudoscience. एक्चुअली मैं यहाँ पे Indira Gandhi national open university में एक नया कोर्स लॉन्च किया गया है, वो है डिग्री कोर्स इन एस्ट्रोलॉजी। जो ऑथर है वो खासा नाराज इससे नजर आ रहे हैं। ऑथर है हमीद धबोलकर साहब, साइकेट्रिस्ट है और मेंबर है रैशनलिस्ट मूवमेंट के, महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के। इनका ये बोलना है कि भाई ये जो Pseudoscience जैसे कोर्स शुरू किए जा रहे हैं इग्नू में, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो जो भी इनके पॉइंट्स है वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये चार आर्टिकल्स अभी के लिए मैं आपको डिस्कस करूंगा इस एडिटोरियल में। और एक दो आर्टिकल्स आज हैं, एक तो आपका है awards can not be doled out और एक people's voice in Kashmir future. इसमें रेलेवेंसी के हिसाब से मैं अलग से वीडियो बना के आपके लिए टॉपिक कवर कर दूंगा, वो मैं अक्सर कर आपके लिए कवर कर ही देता हूँ। अभी के लिए जो चार मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मुझे लगे वो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। चैनल मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं दोस्तों, देखते हैं किसने किसने हमको ज्वाइन किया है। तो नेहा जे ने हमको ज्वाइन किया है, अमन छारिया ने हमको ज्वाइन किया है, प्रियांशु मिश्रा ने हमको ज्वाइन किया है, प्रियांशु मिश्रा का सेकंड मंथ है एज ए मेंबर, निखिल स्वाइन ने हमको ज्वाइन किया, इनका भी सेकंड मंथ है एज अ मेंबर, और स्वप्निल तगवाले ने हमको ज्वाइन किया, इसका इनका भी सेकंड मंथ है एज अ मेंबर। जहांगीर अली का भी सेकंड मंथ है एज अ मेंबर। फिर जयवीर सिंह ने भी हमको ज्वाइन किया है, उसके साथ साथ रत्नेश सिंह ने हमको ज्वाइन किया और हिफ्जा खान ने हमको ज्वाइन किया। सो हिफ्जा खान, रत्नेश सिंह, जयवीर सिंह, then Aman Chharia and Neha J. I welcome you all to my channel and special thanks to Priyanshu Mishra, Nikhil Swai, Swapnil Tagwale and Jahangir Ali, चूंकि this is their second month as a member. तो रिकरेंटली ज्वाइन करना is definitely helpful. Thank you so much and thank you so much to all of you who are joining and helping me in this venture. I hope आपको फायदा हो रहा होगा तभी आप ज्वाइन कर रहे हैं। तो चलिए आज के डिस्कशन को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया शेयर जरूर करिए। अगर आप ज्वाइन नहीं कर रहे हैं ठीक है कोई बात नहीं, बट आप शेयर जरूर करिए। अगर आप वीडियोस को शेयर भी नहीं कर रहे हैं then, uh, that's a problem. 4 lakh subscriber की कम्युनिटी होगी। Thank you so much for that friends. मुझे तो पता भी नहीं था कि कभी 1 लाख 2 लाख भी क्रॉस होंगे, बट 4 लाख का हो गया ग्रुप। I hope जल्दी 1 मिलियन पहुंचे, हालांकि बहुत दूर नजर आ रहा है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे आप अपने डाउट्स भेज सकते हैं। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। वेबसाइट पे Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे रोज शाम के बेसिस पे मैं एक डेली न्यूज कंपाइलेशन का आर्टिकल अपलोड करता हूँ, जहां पे दिन की सारी न्यूज बिल्कुल होलिस्टिक फॉर्म में कवर होती है, तो आप उसको जरूर से चेक कर लीजिएगा, ठीक है।
और किसी इस प्रकार के ग्रुप के अगर आप मेंबर हैं जहाँ पे टेलीग्राम या व्हाट्सएप में जो एस्पिरेंट्स वगैरह होते हैं साथ बैठ के पढ़ते हैं, अपने नोट्स वगैरह शेयर करते हैं, तो वहाँ अगर आप इन वीडियोस को शेयर कर सको that will be specifically helpful, चूंकि वहाँ पे काफ़ी बच्चे हो रहे होते हैं जो इस प्रकार की रेलिवेंट तरीके से पढ़ाई कर रहे होते हैं, और चूंकि करंट अफेयर्स है, एडिटोरियल और करंट अफेयर्स काफ़ी हद तक एक दूसरे के साथ रिलेटेड है, तो ये उनके लिए रेलिवेंट वीडियो भी है। चलिए शुरुआत करते हैं। Making welfare conditional is a stamp of coercion. A simple reading of UP's draft population control law is that it will grossly impinge on the right to reproductive freedom. देखिए बिल में क्या क्या है वो मैंने यहाँ पे बात कर ली है, मैं अलग से आपको बताने वाला नहीं हूँ। जो कुछ भी बिल में है वो आपको यहाँ पे थंबनेल में ही नजर आ रहा है, तो no need to discuss it separately. उसके लिए इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए, दो तीन बार ऑलरेडी हम लोग करंट अफेयर्स में बातचीत कर चुके हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अलग से क्या बताया जा रहा है, कुल मिला के केंद्र सरकार का क्या स्टैंड रहा है, राज्य की सरकार का जो ये स्टैंड रहा है, और इंटरनेशनली क्या स्टैंड रहा है इन पर्टिकुलर चीजों को लेके। तो देखिए साफ बात यह है कि पिछली बार जब सुप्रीम कोर्ट के सामने union ministry of health and family welfare population control से रिलेटेड जो भी नियम कानून लाए जाते हैं अलग अलग राज्य की सरकारों के द्वारा, उसके रिस्पेक्ट में अपना एफिडेविट जब केंद्र की सरकार ने फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में, तो केंद्र की सरकार ने क्या बोला? केंद्र की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बोला, international experience shows that any coercion to have a certain number of children is counterproductive and leads to demographic distortions. मतलब कि केंद्र की सरकार खुद इस बात को मान रही है कि अगर आप इंटरनेशनल एक्सपीरियंस पे जाओ तो अगर आप कोअर्स करते हो, किसी के ऊपर जबरदस्ती करते हो कि वो कम नंबर ऑफ बच्चे पैदा करे, तो ये काउंटर प्रोडक्टिव होता है, तब लोग नाराज होते हैं। अब सबसे पहली बात तो आपको यहाँ पे ये समझनी है कि कोवर्जन क्या होता है, इंसेंटिव देना और डिसइंसेंटिव देना, इसको आप किस हद तक कोवर्जन की कैटेगरी में डाल सकते हो। कोवर्जन मतलब किसी के ऊपर जबरदस्ती करना। तो जैसे कि आप पढ़ खुद से पढ़ रहे हो या फिर जबरदस्ती आपके मम्मी पापा आपको डंडा मार के पढ़ा रहे हैं, दो चीजें होती हैं। तो अगर आप खुद से पढ़ रहे हो तो वो आपका वॉलंटरी पढ़ाई है, आपके मम्मी पापा डंडा मार रहे हैं तो वो कोवर्जन है, ठीक है। तो यहाँ पे भाई ये जो उत्तर प्रदेश की सरकार और जो भी बाकी राज्य की सरकार है, थोड़े बहुत इंसेंटिव्स देके कि हाँ भाई एक बच्चा पैदा करोगे, दो बच्चा पैदा करोगे तो इतने इंक्रीमेंट मिलेंगे, अगर तीन बच्चे पैदा करोगे तो ये फायदा नहीं मिलेगा, ये सब्सिडी नहीं मिलेगी। तो ये इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स को किस हद तक आप कोवर्जन की कैटेगरी में लेके आ सकते हो, ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करेगा, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं, जो हमारी केंद्र की सरकार है उन्होंने बोला है कि India is committed to obligations under international law. अभी इंटरनेशनल लॉ कौन सा है? International conference on population and development programme of action 1994 का लॉ है, और इस 1994 के लॉ के अंदर कुछ प्रिंसिपल्स हैं।
और इन प्रिंसिपल्स में एक बहुत खास प्रिंसिपल ये बताया गया है कि there will be a pledge from nations, मतलब अलग अलग नेशंस प्लेज करेंगे, ये प्रॉमिस करेंगे that they will look beyond demographic targets and focus instead on guaranteeing a right to reproductive freedom. मतलब कि जो अलग अलग नेशंस हैं जो इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को international conference on population and development programme of action को फॉलो करेंगे, वो डेमोग्राफिक टारगेट पे कम ध्यान देने की बजाय, पॉपुलेशन कंट्रोल पे कम ध्यान देने की बजाय लोगों की इंडिविजुअल फ्रीडम पे ज्यादा ध्यान देंगे। यानी लोगों के ऊपर भी किसी प्रकार की जोर जबरदस्ती नहीं की जाएगी कि वो जबरदस्ती बच्चे पैदा करें। ठीक है भाई, तो मतलब इंडिया ने अगर ये इंटरनेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये जो उन्नीस सौ चौरानवे का अगर इसको साइन किया है, प्रोग्राम का नाम ध्यान से देख लीजिए, international conference on population and development programme of action, ये पूरा का पूरा आपको याद होना चाहिए। मैं कुछ भी बोल सकता हूँ जो कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आपको ये पूरा का पूरा फ्रेज अपने नोट्स में नोट करना है और इसको एग्जाम में चेपना है, ठीक है ना, क्योंकि अगर आपने पूरा नहीं लिखा तो कोई मतलब नहीं है। तो इन के प्रोविजंस के हिसाब से साफ साफ इंडिया का क्या टारगेट है कि भाई इंडिया डेमोग्राफिक टारगेट्स को फॉलो नहीं करेगा, रिप्रोडक्टिव फ्रीडम को इंपॉर्टेंस देगा। खास बात यहाँ पे यह है कि अगर हम अपने डेमोग्राफिक टारगेट्स को टारगेट ना करें तो भाई ह्यूमन रिसोर्सेज के ऊपर एक्स्ट्रा प्रेशर है। उत्तर प्रदेश और बाकी जितने भी स्टेट्स हैं वो पॉपुलेशन के लिए इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स किस बेसिस पे आ रहे हैं, ला रहे हैं कि भाई हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज ऑलरेडी कम है तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना। अब देखिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट कोट किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने SuchitaSrivastava and ANR versus Chandigarh administration 2009 में क्या बोला? सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि women's freedom to make reproductive decisions is an integral facet of the right of personal liberty guaranteed under article 21। मतलब आर्टिकल 21 में जो आपको पर्सनल फ्रीडम गारंटी की गई है उसमें एक वुमेन के पास इस बात की भी पर्सनल फ्रीडम है कि वो डिसाइड कर सकती है भाई उसको कितने बच्चे पैदा करने, कितने बच्चे पैदा नहीं करने। समझ गए? तो the court wrote to recognize that reproductive choices can be exercised to procreate as well as to abstain from procreating. मतलब एक लेडी पे डिपेंड करता है आर्टिकल 21 के अंदर, ये उसकी पर्सनल चॉइस है, वो एक बच्चा पैदा करना चाहती है या बच्चा पैदा नहीं करना चाहती। तो ये इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स देके उत्तर प्रदेश की सरकार एक लेडी के ऊपर अनवांटेड आप कह सकते हो कोवर्शन डालने की कोशिश कर रही है, मतलब उसको इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स देके भटकाने की कोशिश कर रही है, उसके व्यू पॉइंट को बदलने की कोशिश कर रही है। मतलब वुमेन के दिमाग के ऊपर यहाँ पे एक एक्स्ट्रा प्रेशर डाला जा रहा है। ऐसा यहाँ पे किसका बोलना है? ऑथर का बोलना है। देखिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ, आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो कि हमारे देश में वुमेन के क्या हालात हैं। वो वुमेन जो काफी काबिल हो गई, शहरों में आ गई हैं, नौकरी वगैरह कर रही हैं। खैर I S I P S आप में से जो भी लड़कियां मेरी वीडियोस देख रही हैं सेलेक्ट हो जाएंगी तो आपका तो खैर लेवल ही अलग हो जाएगा। लेकिन अब हर कोई तो I S I P S, हर लड़की तो I S I P S है नहीं इंडिया में। कुछ लड़कियां ऐसी भी हैं जो बिल्कुल गांव के इलाके में हैं, उनके ऊपर घर का प्रेशर है, बहुत ही कन्वेंशनल सेटिंग में वो रह रही हैं।
तो उनके ऊपर प्रेशर आ जाता है और वो प्रेशर फैमिली का प्रेशर होता है। तो आपको पता है ज्यादातर लड़कियां जो दो से ज्यादा बच्चे पैदा करती हैं, तीन चार पांच बच्चे पैदा कर रही हैं, छह बच्चे पैदा कर रही हैं, कहीं ना कहीं वो फैमिली प्रेशर के अंदर करती हैं। कहीं ना कहीं फैमिली का प्रेशर होता है कि सिर्फ लड़कियां पैदा हुई, लड़का पैदा करो। कुछ लोग सेटिंग्स में ऐसा भी होता है कि भाई ज्यादा बच्चे पैदा करो। एक लेडी का एक बच्चा पैदा करने में उसके शरीर के ऊपर कितना प्रेशर आता है, उसकी हालत खराब हो जाती है। तो कोई भी सेंसिबल और रीजनेबल लेडी दो से ज्यादा बच्चे नहीं पैदा करना चाहेगी। तो ये जो ज्यादा बच्चे पैदा करने वाला प्रेशर इंडिया की सेटिंग में आता है वो फैमिली प्रेशर के चलते आता है। तो ये लॉजिक दे रहे हैं यहाँ पे सुहृद पार्थसारथी साहब कि सुचेता श्रीवास्तव सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई एक लेडी के पास पूरा राइट है अपनी बॉडी के ऊपर, वो बच्चा पैदा करना चाहे या नहीं करना चाहे। अगर इस सेंस से आप देखोगे तो ये सेंस वॉयलेट नहीं हो रहा है उत्तर प्रदेश की पॉलिसी में, क्योंकि उत्तर प्रदेश की पॉलिसी इंसेंटिव्स दे रही है दो बच्चे पैदा करने के लिए, एक के लिए, और डिसइंसेंटिव्स दे रही ज्यादा के लिए। अभी जिस लेडी को इन एनी केस ज्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं वो कर ही लेगी, और ऑब्वियस सी बात है दो से ज्यादा बच्चे पैदा वही लेडीज करना चाहेंगी जो उनको पालने की दम रखें। अगर पॉपुलेशन प्लानिंग और लेडी पढ़ी लिखी है, एक फैमिली पढ़ी लिखी, कपल पढ़ा लिखा है, तो ज्यादा बच्चे ऐसी तभी पैदा करेगा जब उनकी औकात होगी उनको पालने की, जब नहीं होगी तो खुद ही नहीं करेंगे। आज की डेट में फैमिली प्लानिंग का मतलब ही यही होता है। ज्यादा बच्चा पैदा करने वाली जो सेटिंग होती है ना, ये फैमिलियल प्रेशर की वजह से होती है एक लेडी के ऊपर, ठीक है। तो एक पॉइंट यहाँ पे ये भी निकल के आ रहा है कि जो उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन पॉलिसी है वो इन लेडीज को एक लेवरेज दे रही है कि कल की डेट में ये लेडीज अगर बहुत रिसोर्सफुल हैं तो वो चाहें तो दो से ज्यादा बच्चे पैदा कर सकती हैं। Got it? तो ये सब पॉइंट्स यहाँ बताए जा रहे हैं। तो सुचेता श्रीवास्तव वाले जजमेंट को यहाँ पे कोट किया उत्तर प्रदेश पॉपुलेशन पॉलिसी के अगेंस्ट सुहृद पार्थसारथी साहब ने, बट मुझे ये लगता है कि ये लॉजिक इनका सही नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट की जो नाइन जज बेंच वर्डिक्ट है K S Puttaswamy versus Union of India, इसको भी यहाँ पे कोट किया। इस जजमेंट में क्या बोला जा रहा है? इस जजमेंट में बोला जा रहा है A reading of the plurality of opinions there shows us that the Constitution sees a person's autonomy over her body as an extension of the right to privacy. कहने का मतलब यह है कि एक पर्टिकुलर पर्सन की अपने बॉडी के ऊपर जो ऑटोनॉमी है that is the extension of the right to privacy. मतलब कि किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के पास राइट टू प्राइवेसी है, उस राइट टू प्राइवेसी के अंदर उस पर्टिकुलर पर्सन के पास अपनी बॉडी के ऊपर राइट्स भी हैं। तो इस हिसाब से एक लेडी के पास अपनी बॉडी के ऊपर राइट्स भी हैं। अगर इस लॉजिक से भी मैं आपको बताऊं तो एक लेडी के पास अपने बॉडी राइट्स हैं, तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ उस लेडी का डिसीजन बनता है ये डिसाइड करना कि भाई अपने बॉडी से उसको एक बच्चा पैदा करना है या नहीं करना है। ऐसे केसेस में उसका हस्बैंड या फिर उसकी फैमिली उसके ऊपर प्रेशर डाल रही कि बच्चा एक्स्ट्रा पैदा करो और बच्चा उसमें पैदा किया जाता है, तो ऐसे केसेस में फिर केस पुत्तुस्वामी जजमेंट का वॉल्यूशन होगा। यहाँ पे समझना यह है कि हमारे देश की जो सोशल सेटिंग है वहां पे लेडीज को बहुत हद तक प्रेशराइज किया जाता है ज्यादा बच्चे पैदा करने के लिए।
अब देखिए इस जजमेंट को थोड़ा और एनालाइज करते हैं, KSPuttaswamyvsUnionofIndia 2017 जजमेंट को। इस जजमेंट में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने कहा प्राइवेसी पार्टेक्स डिफरेंट कनोटेशन। क्या क्या भैया कनोटेशन है प्राइवेसी के? These include decisional autonomy which comprehends among other things liberty or intimate personal choices such as those governing reproduction. Justice S.K. Kaul similarly declared in his separate judgment that the right to procreation was an important constituent of privacy of the home. मतलब कि इस पुत्तुस्वामी जजमेंट में डिसीजनल ऑटोनॉमी दी जा रही है, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर ये डिपेंड करेगा, उसकी खुद का डिसीजन होगा कि भाई रिप्रोडक्शन करना है कि नहीं करना है। Reproduction is their personal choice. और एस के कौल साहब ने भी अपने सेपरेट जजमेंट में यही बोला कि भाई procreation privacy of the home का एक इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है, कपल बैठ के आपस में डिसाइड कर सकता है और कपल में एक इंपॉर्टेंट जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो लेडी का है, क्योंकि बच्चा लेडी के शरीर से ही आएगा। फिर यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, यस पुत्तुस्वामी जजमेंट में यह भी बताया गया कि भैया सारे फंडामेंटल राइट्स आप कह सकते हो, देखिए राइट टू प्राइवेसी बाउंडलेस नहीं है, राइट टू प्राइवेसी के नाम पे आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, तो राइट टू प्राइवेसी के ऊपर डेफिनेटली कुछ रिस्ट्रिक्शंस प्लेस किए जा सकते हैं, लेकिन वो रिस्ट्रिक्शंस डॉक्टरेट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी के साथ मैच खाने चाहिए। KSPuttaswamy जजमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी। जब भी आपको डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी नजर आ जाए ना, समझ जाना KSPuttaswamy जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। तो डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी के चलते यह बोला जा रहा है कि किसी की राइट टू प्राइवेसी में थोड़ा बहुत खलल, थोड़े बहुत रिस्ट्रिक्शंस डाले जा सकते हैं, लेकिन वो तब डाले जा सकते हैं जब वो रिस्ट्रिक्शंस किसी स्टैट्यूट के बेसिस पे डाले जाएं, मतलब किसी लॉ, किसी स्टैट्यूटरी लॉ के बेसिस पे डाले जाएं। दूसरा, जब भी आप ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन डाल रहे हो किसी की राइट टू प्राइवेसी पे, तो उसका एक लेजिटिमेट गवर्नमेंटल एम होना चाहिए। तीसरा, वो मेजर लेस इंट्रूसिव होना चाहिए, मतलब कि अगर आप किसी के राइट टू प्राइवेसी के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन डाल रहे हो तो आप इस बात को इंश्योर करो कि इस रिस्ट्रिक्शन के अलावा क्या कोई दूसरा आसान अल्टरनेटिव है जिससे वो पर्टिकुलर पर्सन परेशान ना हो, और अगर आसान अल्टरनेटिव है तो उसको एक्सरसाइज करो, आसान अल्टरनेटिव नहीं है तो आप जरूर कुछ ऐसा काम कर सकते हो जो लीस्ट वे में किसी के राइट को रिस्ट्रिक्ट करे। और at the same point of time चौथा पॉइंट क्या बोला जा रहा है, there exist a rational connection between limitation imposed and aims of the statute. मतलब जिस पर्टिकुलर नियम कानून के तहत वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन आप इंपोज कर रहे हो, ठीक है ना, वो एक रीजनेबल लिमिटेशन इंपोज करे, तो रीजनेबल लिमिटेशन इंपोज होनी चाहिए, लॉ के हिसाब से इंपोज होनी चाहिए, और लॉ के हिसाब से जो रीजनेबल लिमिटेशन इंपोज होगी ना, ये रैशनल होनी चाहिए। तो ये कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स बताए गए पुत्तुस्वामी जजमेंट में। तो पुत्तुस्वामी जजमेंट का जो डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है वो ये बोलता है कि पर्सनल चॉइस के ऊपर आप चेक्स एंड बैलेंसेस लगा सकते हो, पर्सनल चॉइस को आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो बशर्ते वो लॉजिकल हो।
अभी इनका साफ साफ एंड में यही बोलना होगा कि पुत्तुस्वामी जजमेंट को अगर आप देखते हो तो यूपी का ड्राफ्ट लॉ बिल्कुल भी यहाँ सेट नहीं बैठ रहा है, क्योंकि ये जो यूपी का ड्राफ्ट लॉ है that is impinging on the right of reproductive freedom. अब डेफिनेटली अगर घर में सिर्फ लेडीज इस बात को चाहती हैं कि भाई उनको बच्चे पैदा नहीं करने, मतलब उनको बच्चे ज्यादा पैदा करने, तो अगर एक लेडी ये बात को चाहती कि उनको बच्चे ज्यादा पैदा करने, तो उस केस में उत्तर प्रदेश का ये ड्राफ्ट लॉ सही नहीं है। बट ज़्यादातर सर्वेज यही बताती हैं कि एक पढ़े लिखे घर में एक जो पढ़ी लिखी लेडी होती है वो मैक्सिमम एक या दो से ज़्यादा बच्चे पैदा नहीं करना चाहती हैं। अगर ज़्यादा बच्चे उनको पैदा करने हैं तो कहीं ना कहीं वो फैमिलियल प्रेशर के अंदर ऐसा कर रही हैं, ठीक है ना भाई। तो यहाँ पे सुहृद पार्थसारथी जी ने इस प्रकार के जो भी नियम कानून है उनको थोड़ा बहुत उस उत्तर प्रदेश सरकार के पर्सपेक्टिव से गलत दिखाने की कोशिश की। एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल, एक पर्टिकुलर वुमन का क्या पर्सपेक्टिव हो सकता है उसको यहाँ पर उन्होंने ज़्यादा पॉइंट आउट नहीं किया, ठीक है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे दो पॉइंट्स और बताए जा रहे हैं। इस उत्तर प्रदेश की पॉलिसी के दो और नुकसान यहाँ पे पॉइंट आउट कर रहे हैं कौन, आपके सुहृद पार्थसारथी साहब, और ये पॉइंट्स मुझे काफी अच्छे लगे। इनका ये बोलना है कि देखिए अगर आप टू चाइल्ड लिमिट या वन चाइल्ड लिमिट लगाते हो तो इससे सेक्स रेशियो बिगड़ सकता है। देखिए ये पॉइंट बिल्कुल सही है। हमारे देश में लोगों के अंदर ये चाह होती है कि लड़का पैदा हो, लड़की पैदा ना हो। तो अब अगर उनके पास दो ही बच्चा पैदा करने की चॉइस है तो उन दो बच्चों में वो कम से कम लड़का एक पैदा करना चाहेंगे। तो पहली दो लड़कियां अगर पैदा हो रही तो ऐसे केसेस में वो भाई सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन करवा सकते हैं। तो that can be a problem with this particular law. ये एक जेन्युइन प्रॉब्लम एसोसिएटेड है जिसे सरकार को रोकने की जरूरत है। नेक्स्ट चीज है भाई कि proliferation in sterilisation camps. Sterilisation camps को लेके पहले काफी बातचीत चली है। DevikaBiswasvsUnionofIndia 2016 सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट ने बोला है कि ये जो कैंप्स होते हैं ना वो माइनॉरिटीज और दूसरे वल्नरेबल ग्रुप्स के ऊपर गलत इंपैक्ट लेके आते हैं। तो स्टेरिलाइजेशन कैंप्स गलत तरीके से ना चलाए जाने लगे, इस बात को यहाँ पे इंश्योर करना जरूरी है कि पता चला स्टेरिलाइजेशन कैंप्स में माइनॉरिटीज को टारगेट किया जा रहा है कि नहीं भाई स्टेरिलाइज कर दो, अलग अलग इंसेंटिव्स देके ताकि बच्चे ना पैदा हो पाए, ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा एक और जजमेंट है Javed and others versus state of Haryana and others. Haryana में भी इस प्रकार का एक पॉपुलेशन कंट्रोल बिल आया था और उसमें यह बोला गया था कि भाई जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं those persons will be disqualified from contesting in local body elections. ये हरियाणा की सरकार ने नियम कानून बनाया, इस नियम कानून को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला इस नियम कानून के साथ कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये नियम कानून कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि Javed and others versus state of Haryana जैसे नियम कानून है ना सुप्रीम कोर्ट के गलत है, मतलब सुप्रीम कोर्ट के नियम कानून को ही यहाँ पे गलत बता रहे हैं सूर्य पार्थसारथी साहब। आप इस प्रकार के नियम कानून को गलत नहीं बोलोगे, आप बस अपना व्यू पॉइंट दोगे। तो किसी भी इस प्रकार के क्वेश्चन में जहां पे पॉपुलेशन कंट्रोल से रिलेटेड आपसे बातें पूछी जाए, और डेफिनेटली पूछी जाएंगी इस बार के मेंस के क्वेश्चन में, मेंस के पेपर में डेफिनेटली आना तय है, मोस्ट प्रॉब्ली जीएस पेपर थ्री में ऐसा एक सवाल आ सकता है यहाँ पे, ठीक है। जीएस पेपर थ्री के रिस्पेक्ट से चीज इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पे आप ये सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स याद रखिए। कौन कौन से? तो ये मैंने आपको बताया Javed and others versus state of Haryana, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ये जो हरियाणा का लॉ है जो कि ये बोलता है कि दो से ज्यादा बच्चे पैदा करोगे तो you are not eligible for local body elections, ये सही है। फिर भाई आपका ये DevikaBiswasvsUnionofIndia, जहां पे ये बताया गया कि स्टेरिलाइजेशन कैंप्स में माइनॉरिटीज और अदर वल्नरेबल ग्रुप्स के अगेंस्ट कुछ चीजें गलत हो सकती हैं, इसलिए प्रोएक्टिवली इंप्लीमेंट करने की जरूरत है स्टेरिलाइजेशन कैंप्स को। उसके साथ साथ दो तीन ये Puttaswamy judgement, doctrine of proportionality, इसको याद रखिएगा। और उसके साथ साथ एक और जजमेंट बताया SuchitaSrivastavaandAnrvsChandigarh। अगर ये जजमेंट्स इनके पॉइंट्स के साथ कोट कर देते हो ना, आपको अच्छे खासे नंबर मिल जाएंगे। ओके, क्योंकि इससे उस पर्टिकुलर आंसर चेकर को ये पता होगा कि भाई इस पर्टिकुलर बंदे ने प्रॉपर थीसिस, प्रॉपर एनालिसिस करके आई ये चीजों को। गॉट इट? चलिए अगले आर्टिकल चलते हैं। Five years later Brexit continues to divide. The Brexiteers who forecast a clean break with the European Union underestimated many issues. भैया Brexit का रेफरेंडम पांच साल पहले हुआ था लगभग 2016 में, और लगभग 2016 में यूके में लोगों ने यहाँ पे वोट डाला और डिसाइड किया कि हम Brexit से निकल रहे हैं। अब अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग प्रकार से वोट पड़े हैं। जैसे स्कॉटलैंड में और आयरलैंड में जो वोट पड़ा, आपको पता होना चाहिए कि नॉर्दर्न आयरलैंड स्कॉटलैंड वो यूके का पार्ट है। तो इन्होंने वोट डाला कि हमको यूनाइटेड किंगडम में, मतलब हमको यूरोपियन यूनियन में रहना है। बाकी यूके की आबादी ने वोट डाला कि हमको यूनाइटेड यूरोपियन यूनियन में नहीं रहना है। ओवरऑल क्या निकल के आया कि भैया हमको यूरोपियन यूनियन में नहीं रहना है, और यूनाइटेड किंगडम यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल गया। लेकिन अब इसके चलते काफी प्रॉब्लम यहां पे निकल के आ रही है। Brexit नाम के इस इवेंट को सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ब्रिटिश पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा इवेंट बताया जा रहा है, और इस इवेंट के अंदर ये पोटेंशियल है कि ये यूनाइटेड किंगडम की पॉलिटिकल ज्योग्राफी को बदल के रख सकता है। ओके, अलग-अलग सरकारें और अलग-अलग प्राइम मिनिस्टर्स इस Brexit के दम पे आ चुके हैं और जा भी चुके हैं। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर अगर आप बोरिस जॉनसन की बात करो तो बोरिस जॉनसन ने अपने आने के बाद यूरोपियन यूनियन से निकलने का जो प्रोसेस है काफी तेज कर दिया है। Withdrawal and trade and cooperation agreement, इसको लेके कितनी लड़ाई हो रही थी यूरोपियन यूनियन और ब्रिटेन के बीच में, ये मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था नवंबर और दिसंबर 2020 के एडिटोरियल में। बड़ा वायरल टॉपिक था वो उस समय पे। फाइनली दिसंबर 2020, 31 दिसंबर 2020 से पहले एक withdrawal and trade and cooperation agreement sign हो गया था। उस समय तो ऐसा लग रहा था कि साइन ही नहीं होगा। अब बहुत सी चीजें यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक हो गई हैं। यूके अपनी 70% फिश इंपोर्ट करता है, ठीक है भाई, काफी सारी फिश आपकी यूरोपियन यूनियन के देशों से ही आती थी। अभी वो आएगी, उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी, वो अपने आप में एक बवाल है। यूके की जो इंडस्ट्री है वो उसकी जीडीपी का केवल 0.12% फॉर्म करती है, वर्कफोर्स का 0.1% फॉर्म करती है। यूके के बहुत सारे लोग यूरोपियन यूनियन में जाके नौकरी वगैरह करते थे, वो एक नई प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई है। फिर रिसेंटली एक और इवेंट हुआ है, एक जर्सी नाम का आइलैंड है फ्रांस के बगल में। अगर आप नक्शा देखें यहाँ पे, तो ऊपर इंग्लैंड नजर आ रहा है, नीचे फ्रांस नजर आ रहा है, ये बीच में आपको इंग्लिश चैनल नजर आ रहा है। अक्सर कर इंग्लिश चैनल तैर के जाते हैं लोग, रिकॉर्ड रिकॉर्ड बनता रहता है, न्यूज में आता रहता है। अब यहाँ पे एक जर्सी नाम का आपको आइलैंड दिख रहा है। ये जर्सी नाम का जो आइलैंड की सोवरेन गवर्नमेंट है ना, वो इंग्लैंड है। हालांकि जर्सी अपने आप में काफी हद तक ऑटोनॉमस है। अब जर्सी के साथ एक प्रॉब्लम है, आप देख सकते हो कि फ्रांस मेनलैंड के बहुत पास है, बट सोवरेन गवर्नमेंट इसकी इंग्लैंड है। और अक्सर कर फ्रांस के जो फिशरमैन है ना, वो जर्सी के वाटर्स में आके फिशिंग करते थे। और जर्सी की जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है ना, वो फ्रांस से आने वाली अंडर वाटर केबल्स के थ्रू जाती है। तो कुल मिला के कुछ दिन पहले क्या हुआ कि फ्रांस की 60 जो फिशिंग बोट्स थी वो जर्सी के वाटर्स में पहुंच गई। अभी जर्सी के वाटर्स में पहुंची तो जर्सी ने बोला कि नहीं भाई, तुम यहाँ पे आके फिश नहीं कर सकते। फ्रांस ने बोला हम तो फिश करेंगे, तुम हमको फिश नहीं करने दोगे, तुम्हारी बिजली काट देंगे। ब्रिटेन ने अपने नो दो नेवल वेसल्स को यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया। तो कुल मिला के जर्सी को लेके ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में जो थोड़ी बहुत बहस हुई, तो थोड़ी बहुत कहा सुनी हुई, ये बस एक आप कह सकते हो फैसेट है यूरोपियन यूनियन को छोड़ने का ब्रिटेन के। एक्चुअली में ब्रिटेन ने जो यूरोपियन यूनियन को छोड़ा है ना, इसके बहुत से और फैसेट्स निकल के आ रहे हैं। एक फैसेट है आयरिश सी का फैसेट, ये जर्सी आइलैंड वाला फैसेट तो आपको समझ में आया। आपको पता होना चाहिए जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, this is basically a part of United Kingdom, और यूनाइटेड किंगडम और नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में ये आयरिश सी है। अब आयरिश सी को लेके क्या बवाल है, इसको बताता हूँ। अब खास बात यहाँ पे ये कि देखिए जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, जिसका नक्शा मैंने अभी आपको यहाँ पे दिखाया, ये नॉर्दर्न आयरलैंड है यूनाइटेड किंगडम का पार्ट, लेकिन नॉर्दर्न आयरलैंड ईयू का पार्ट बन के रहना चाहता है। तो ये जो ईयू का एग्रीमेंट हुआ यूनाइटेड किंगडम के साथ, इस एग्रीमेंट के चलते नॉर्दर्न आयरलैंड ईयू के सिंगल मार्केट का हिस्सा रहेगा। अब प्रॉब्लम यह है कि ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है ये पॉलिटिकली इंग्लैंड का पार्ट है, लेकिन ये यूरोपियन यूनियन के सिंगल मार्केट का पार्ट रहना चाहता है। अब चूंकि ब्रिटेन अलग हो चुका है तो ब्रिटेन के साथ जो एसोसिएशन के फायदे ईयू को थे वो खत्म हो चुके हैं, तो ईयू अपने फायदे ब्रिटेन को नहीं देना चाहता। तो अगर सब जस्ट समझने की कोशिश करिए, अगर ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, if this becomes a part of European Union, तो उस केस में नॉर्दर्न आयरलैंड के पास सिंगल मार्केट एक्सेस होगा यूरोपियन यूनियन का। तो अब उस केस में यूनाइटेड किंगडम से मान लीजिए कोई सामान निकल के नॉर्दर्न इंग्लैंड में जाता है, तो आयरिश सी के अंदर बॉर्डर कंट्रोल लगा सकता है यूरोपियन यूनियन। मतलब कि हो सकता है कि यूनाइटेड किंगडम का सामान नॉर्दर्न आयरलैंड में आए तो उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगने लगे। क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न आयरलैंड अभी भी यूरोपियन यूनियन के सिंगल मार्केट का पार्ट है। अब आप सोचो, Northern Ireland politically United Kingdom का पार्ट है और मार्केट के टर्म्स में वो यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। तो यूरोपियन यूनियन के पार्ट होने के चलते अगर नॉर्दर्न आयरलैंड में कोई भी चीज यूनाइटेड किंगडम से इंपोर्ट होकर आ रही है तो हो सकता है उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगने लगे। क्या ये बात कभी भी यूनाइटेड किंगडम को पसंद आएगी कि उसी, समझिए आप, जैसे मान लीजिए हमारा एक स्टेट है पंजाब, अभी पंजाब के अंदर अगर हम कोई सामान भेज रहे हैं तो उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी पंजाब लगाने लगे, तो क्या आप किसी, कि, कभी भी इस चीज को सपोर्ट करोगे? ऑब्वियसली बात नहीं करोगे। यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है नॉर्दर्न आयरलैंड। अब चूंकि नॉर्दर्न आयरलैंड आपका सिंगल मार्केट का पार्ट है यूरोपियन यूनियन का, तो यूरोपियन यूनियन हो सकता है इस आयरिश सी के अंदर बॉर्डर कंट्रोल लगा दे और यूके से आने वाली चीजों के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगाए, वो यूनाइटेड किंगडम लगने नहीं देगा। तो ओवरऑल यहाँ पर रेपरकशंस बहुत ज्यादा निकल के आ रहे हैं। देखिए, The EU's external border would be in the Irish Sea between Britain and Northern Ireland, and goods for Northern Ireland would need to be inspected there. मतलब यूके से जो गुड्स नॉर्दर्न आयरलैंड में आ रहे हैं, हो सकता है उसकी इंस्पेक्शन करने लगे कौन? यूरोपियन यूनियन। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। ओवरऑल यहाँ पे चीजें बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होती आ रही हैं। तो ये चिल्ड मीट का इंपोर्ट होता है ब्रिटेन टू नॉर्दर्न आयरलैंड का, इसमें भी कुछ ना कुछ इश्यूज निकल के आ रहे हैं भाई कि तीन महीने का एक्सटेंशन दो, हम यहाँ पे नॉर्दर्न आयरलैंड में ये जो मीट प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं वो नॉर्दर्न आयरलैंड के मार्केट में आराम से बिक सकें। बहुत सारे जो ट्रेडर्स हैं वो नॉर्दर्न आयरलैंड से इन मीट प्रोडक्ट्स को उठा के बाकी यूरोपियन यूनियन में ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, और चूंकि नॉर्दर्न आयरलैंड सिंगल मार्केट का पार्ट है यूरोपियन यूनियन का, तो यूरोपियन यूनियन भी परेशान है कि यहाँ करें तो करें क्या। तो कुल मिला के बहुत सारे यहाँ पे इश्यूज निकल के आ रहे हैं ब्रेग्जिट में, ब्रिटेन के यूके के आपके ईयू से एग्जिट में। फिर आप समझिए यहाँ पे और क्या क्या इश्यूज हैं। ब्रिटेन अपने आप को बड़ा शाबाशी देता है कि देखो मैंने कोविड नाइनटीन का कितना अच्छा इम्यूनाइजेशन किया है, यूरोपियन यूनियन से तो बहुत अच्छा इम्यूनाइजेशन किया है। At the same point of time वो सिटी ऑफ लंदन के सक्सेस को दिखाते हैं। हुआ ये कि जब ब्रिटेन ने यूरोपियन यूनियन को छोड़ा तो यूरोपियन यूनियन की जो बड़ी-बड़ी कंपनीज थी ना, वो ब्रिटेन से बाहर निकलने लगी। जो बहुत बड़े-बड़े बैंक के हेडक्वार्टर्स लंदन शहर में थे ना, वो ब्रिटेन से बाहर निकलने लगे। तो सिटी ऑफ लंदन इस बात की सक्सेस को बना रहा है कि देखो इस यूरोपियन यूनियन ने बड़ी-बड़ी कंपनी के हेडक्वार्टर्स को लंदन से बाहर निकाल दिया, उसके बाद भी हमारी सिटी ऑफ लंदन एक सक्सेस है। तो कुल मिला के यहाँ पे यूके के साइड पे जो लोग हैं वो ये बार-बार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ब्रेग्जिट भले ही हो गया कि हमको कोई नुकसान नहीं हुआ है, और यूरोपियन यूनियन वाले इस बात को तो मान चुके हैं कि चलो हम इंग्लैंड से अलग हो चुके हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं नुकसान उनको भी हुआ है। और ये स्कॉटलैंड वाले मुद्दे को लेकर और आयरलैंड वाले मुद्दे को लेकर अभी भी बहुत इंटेंस नेगोशिएशंस चल रहे हैं यूरोपियन यूनियन के बीच में और ब्रिटेन के बीच में। अब खास बात यहाँ पे यह है कि यूरोपियन यूनियन थोड़ा डर गया है। जब ब्रिटेन ने ब्रेग्जिट किया तो यूरोपियन यूनियन को इस बात का डर है कि बाकी कंट्रीज भी ब्रेग्जिट ना कर जाए, फ्रांस और इंग्लैंड जैसी, फ्रांस और जर्मनी जैसी कंट्रीज भी यूरोपियन यूनियन से ब्रेग्जिट ना कर जाए। तो यूरोपियन यूनियन भी इंग्लैंड के ऊपर कॉस्ट इंपोज करना चाहता है, सैंक्शंस इंपोज करना चाहता है। यूरोपियन यूनियन चाहता है कि अगर ब्रिटेन ने यूरोपियन यूनियन छोड़ा है तो ब्रिटेन को नुकसान हो। तो जब ब्रिटेन का नुकसान बाकी कंट्रीज को दिखेगा तो कोई भी और कंट्री इस बात की जिद नहीं करेगी कि हम यूरोपियन यूनियन छोड़ना चाहते हैं। पॉइंट समझ रहे हो ना बात को?
ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन को छोड़कर ये दिखाना चाहता है कि हमने बहुत अच्छा डिसीजन किया, ये हमारी इकोनॉमी के लिए कितना अच्छा है। At the same point of time European Union cost impose करना चाहता है ब्रिटेन के ऊपर, क्योंकि यूरोपियन यूनियन डर रहा है कि ब्रिटेन के एग्जाम्पल को लेके कोई दूसरी कंट्री बिना उठ के खड़ी हो जाए और बोले कि हमको यूरोपियन यूनियन में नहीं रहना है। और इसके चलते पिछले कुछ दिनों में आप देखोगे कि फ्रांस और जर्मनी ईयू के अंदर इंग्लैंड के अगेंस्ट बहुत ज्यादा बोल रहे हैं। यूके और ईयू के रिलेशंस काफी हद तक खराब हो गए हैं। जी सेवन की मीटिंग के दौरान भी इस चीज को नोटिस किया गया था। ठीक है, अब इसके कुछ और रेपरकशंस है। रेपरकशंस के लिए आपको स्कॉटलैंड पहुंचना पड़ेगा। स्कॉटलैंड में जो नेशनल पार्टी है वो अब कहीं ना कहीं एंटी वेस्टमिंस्टर होती नजर आ रही है। एंटी वेस्टमिंस्टर, वेस्टमिंस्टर मतलब जहां पे पार्लियामेंट है ब्रिटेन की, तो कुछ हद तक एंटी ब्रिटेन होती नजर आ रही है। तो जब ईयू को छोड़ने की बात हुई थी, ब्रेग्जिट पे वोटिंग हुई थी, तो उस समय पे जो स्कॉटलैंड के लोग हैं, स्कॉट्स हैं, उन्होंने 62% बोला था कि हमको यूरोपियन यूनियन में रहना है। 38% ने बोला था कि नहीं भाई हमको यूरोपियन यूनियन में नहीं रहना है। हालांकि ओवरऑल जो नंबर था वो यूरोपियन यूनियन को छोड़ने के फेवर में था पूरे ब्रिटेन में, इसलिए पूरे ब्रिटेन ने यूरोपियन यूनियन छोड़ दिया। अब ये जो स्कॉट्स हैं, स्कॉटलैंड के लोग हैं, वो ये चाहते हैं कि हम यूरोपियन यूनियन का पार्ट बने रहें। तो बहुत सारे स्कॉटलैंड के लोग क्या बोल रहे हैं कि एक काम करते हैं, हम इंग्लैंड से अलग हो जाते हैं। तो अगर हम इंग्लैंड से अलग हो जाएंगे तो यूरोपियन यूनियन के अंदर हमको एक लीस्ट डेवलप्ड स्टेटस का दर्जा मिल जाएगा और हम काफी फायदा कमा सकते हैं। हालांकि ये चीज इतनी आसान नहीं है। स्कॉटलैंड के वो लोग जो ये सोच रहे हैं कि हम ब्रिटेन से अलग हो जाएंगे और अलग होने के बाद हम यूरोपियन यूनियन का पार्ट बन के अपना फायदा कमा लेंगे, ये अपने आप में बहुत मुश्किल काम है। तो ये चीज पॉलिटिकली उतनी आसान नहीं जितने स्कॉटिश, स्कॉटलैंड के कुछ लोग बोल रहे हैं। At the same point of time Britain के लिए प्रॉब्लम्स यहाँ बहुत बड़ी हो गई हैं, क्योंकि ब्रिटेन को दो मेजर पॉलिटिकल इश्यूज नजर आ रहे हैं। पहला इशू तो स्कॉटलैंड है, स्कॉटलैंड में आवाजें उठ रही कि हमको ब्रिटेन से अलग होना है, और दूसरा इशू है नॉर्दर्न आयरलैंड। नॉर्दर्न आयरलैंड में भी गुड फ्राइडे एग्रीमेंट 1998 के बाद सबसे ज्यादा आवाजें अभी उठ रही हैं कि हमको अलग होना है कहां से, ब्रिटेन से। तो ओवरऑल ब्रिटेन के सामने पॉलिटिकल चैलेंजेस इस ब्रेग्जिट के बाद बहुत ज्यादा आ गए। अब वो किसके साथ किस तरीके से डील करते हैं वो देखिए समय ही बताएगा। ठीक है, तो ये था आर्टिकल। आई होप आपको क्लियर कट समझ में आ गया हो। जितना सिंपल तरीके से हो सकता है मैंने समझाया है, आपको नहीं भी पढ़ोगे तो भी चीजें आपको यहाँ पे समझ में आ जाएंगी। नेक्स्ट आर्टिकल है ramping up supply, spikes dips in vaccination rates are normal but India needs to guard against slackening. देखिए लगभग 21 जून को सरकार ने पॉलिसी अनाउंस की थी। क्या पॉलिसी अनाउंस की थी कि भैया राज्य की केंद्र की सरकार ने पॉलिसी अनाउंस की थी कि राज्य की सरकारों के लिए वैक्सीन हम खरीदेंगे और हम राज्य की सरकारों को वैक्सीन प्रोवाइड करेंगे। तो उस समय के लिए तो राज्य की सरकारों का टेंशन खत्म हो गया कि चलो भाई केंद्र की सरकार की तरफ से वैक्सीन आएगी। प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि जो सेंटर का कोविन डाटाबेस है वो ये दिखाता है कि जो वीकली पेस है वैक्सीनेशन का वो बहुत कम हो गया। जून 21 के बाद का जो हफ्ता था उसमें जितनी वैक्सीन दी जा रही थी, वैक्सीन की जो भी अवेलेबिलिटी है, अब वैक्सीन की अवेलेबिलिटी उसके 60% पहुंच चुकी है। और खासकर साउथ इंडिया में जो स्टेट्स हैं वो इस बात का कंप्लेन कर रहे हैं कि भैया हमारे पास वैक्सीन की शॉर्टेज है।
21 जून जब पहला दिन था जब केंद्र सरकार ने बोला था कि ठीक है भाई हम वैक्सीन खरीद के राज्य की सरकारों को देंगे, उस दिन 91 लाख डोजेस को एडमिनिस्टर किया गया था इंडिया में और 27 जून तक 4 करोड़ डोजेस को इंडिया में एडमिनिस्टर किया जा चुका है। 5 से 11 जुलाई में 2.3 करोड़ डोजेस को एडमिनिस्टर किया गया है। अप्रैल मई की तो बात ही छोड़ दो, उस समय तो सेकेंड वेव इंडिया के ऊपर चढ़ी बैठी थी और हम वैक्सीन बाहर के देशों को एक्सपोर्ट कर रहे थे। फॉर्चुनेटली हमने वैक्सीन बाहर के देशों को एक्सपोर्ट करना बंद किया और अपने लिए कहीं ना कहीं रिजर्व किया। अब खास बात यहाँ पे यह है कि वैक्सीन डिमांड भी ये जो अप्रैल मई का समय था बहुत ज्यादा थी और हम वैक्सीन डिमांड को डिलीवर नहीं कर पा रहे थे। धीरे धीरे देखोगे कि चीजें सुधरेंगी। 21 से 27 जून के हफ्ते में on an average 60 lakh vaccine a दिन का नॉर्म देखा जाएगा। <clears throat> फिर आप देखिए कि 86 लाख डोजेस, देखिए खास बात यहाँ पे यह है कि लास्ट टाइम जब 60 लाख वैक्सीन्स एक दिन में लोगों को दी गई हैं वो था 3 जुलाई को। अभी के लिए अगर आप इस साल के एंड तक सारे इंडियंस को एक डोज देना चाहते हो तो आपको प्रतिदिन 86 लाख डोजेस को एडमिनिस्टर करना पड़ेगा। लेकिन 86 लाख डोजेस को एडमिनिस्टर करना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो गया है, क्योंकि अभी के लिए प्रेजेंटली जो ऑन एन एवरेज चीजें चल रही हैं वो चल रही हैं 30 से 40 लाख, मतलब दिन में 30 से 40 लाख लोगों को वैक्सीन दी जा रही है। 60 लाख से तो हम बहुत नीचे आ गए हैं, पर कम से कम मई वाले फिगर से तो अच्छे ही हैं। मई में हम लोग एक दिन में 20 लाख डोजेस दे रहे थे वैक्सीन के, तो उस हिसाब से अभी के जो दिन के 30-40 लाख हैं वो फिर भी बेटर है, लेकिन 3 जुलाई के 60 लाख से कम है। अब इस वैक्सीनेशन के पेस से कम होने से, इस वैक्सीनेशन की स्पीड के कम होने से हमें नुकसान क्या क्या है? नुकसान काफी बड़ा है। पहली बात तो देखिए, अब तक हमने अपनी केवल 33% ऑफ द एडल्ट पॉपुलेशन को एक डोज दी है और केवल 8% ऐसे लोग हैं जिनको 2 डोजेस मिल चुकी है। सरकार का टारगेट है कि सारे इंडियन एडल्ट्स को ईयर एंड तक हम लोग इनोकुलेट कर देंगे। केसेस की टिकिंग थोड़ी बहुत नजर आ रही है, शायद इस बात के चांसेस हैं, बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स और बहुत सारे इंटरनेशनल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस ये बोल रहे हैं कि इंडिया में ऑलरेडी थर्ड वेव शुरू हो चुकी है। हर जगह पे अपरेंट अपटेक के चांसेस है, केवल इंडिया में नहीं यूएस में भी। अगर आप यूएस की बात करो तो यूएस एकमात्र ऐसा देश है जहां पे इंडिया से सब, इंडिया से ज्यादा केसेस हैं कोरोना वायरस के। और अभी के लिए बहुत लंबे समय से, महीने भर से यूएस में दिन के 15,000 से कम केसेस आ रहे थे कोरोना वायरस के। अब यूएस में भी दिन के 40,000 से ज्यादा केसेस आ रहे हैं कोरोना वायरस को, इंडिया में भी लगभग वही हालात हैं। अब इंडिया में 40,000 केसेस फिर भी आप हमको थोड़े ठीक ही लगेंगे, क्योंकि अप्रैल मई में अगर आप चले जाओगे तो दिन में 4-4 लाख केसेस आ रहे थे, तो 4 लाख से तो 40,000 बेटर ही दिखेगा। फिर यूके में भी थोड़े बहुत केसेस बढ़ते नजर आ रहे हैं। इंडिया में अभी भी 800 से 1000 डेथ्स हो रही हैं। That means situation is not completely stabilised. अभी भी चीजें प्रॉब्लमेटिक हैं, हमें चीजों पे बहुत ध्यान देने की जरूरत है।
प्लस कोवैक्सीन की सप्लाईज अभी भी काफी कम है। जनवरी से लेके अब तक सरकार ने कोवैक्सीन के 8 करोड़ डोजेस का ऑर्डर पुटअप कर रखा है, लेकिन केवल 4.7 करोड़ डोजेस दी गई हैं। तो वैक्सीनेशन रेट्स में स्पाइक और डिप देखने को मिल रहा है। एडिक्वेट पब्लिसिटी मेजर्स की जरूरत है, कैंपेन्स चलाने की जरूरत है ताकि वैक्सीनेशन को बूस्टअप किया जाए। एंड जून में ट्रेंड देखा गया था, अभी के लिए इस ट्रेंड को और एग्रवेट करने की जरूरत है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जैसे ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर ये प्रेशर डालने की जरूरत है कि वो ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन्स को बनाएं। तो ये सब बातें यहाँ बताई गई हैं। नॉर्मल सा आर्टिकल था, आपके साथ डिस्कस कर लिया। कोरोना वायरस के स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड बहुत दिन से कोई आर्टिकल डिस्कस हुआ नहीं था। और आज का आखिरी article that is also important, no pseudo science please. Astrology exploits the vulnerability of the human mind and should not be taught as a mainstream course by universities. भाई देखिए, जीएस पेपर 4 के रिस्पेक्ट में मैं कह सकता हूं कि इस प्रकार की चीज आपसे कुछ ना कुछ पूछी जा सकती है। जीएस पेपर 4 में मोरालिटी की बात होती है और मोरालिटी में इस बात की भी मोरालिटी आती है कि भाई आप चीजों को किस प्रकार का ज्ञान, मतलब लोगों को किस प्रकार का ज्ञान दे रहे हो, क्या वो ज्ञान एथिकल है, क्या वो ज्ञान मॉरल है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे Pseudoscience की बात की जा रही है। Indira Gandhi national open university जो कि इंडिया का प्रीमियर नेशनल इंस्टीट्यूट है एजुकेशन एक्सेस के लिए, इग्नू के बहुत सारे डिस्टेंस लर्निंग कोर्सेज पढ़ चलते हैं और आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है पढ़ते भी हों। अब यहाँ पे एक कोर्स लॉन्च किया गया, डिग्री कोर्स लॉन्च किया गया एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी का फिनोमिना इंडिया में काफी बड़ा है। बहुत सारे लोग तो एस्ट्रोलॉजी में बिजनेस खोलने को बैठे हैं, उनको पता है कि इंडिया में बतेरे बेवकूफ बैठे हैं जो एस्ट्रोलॉजी मतलब भरोसा रखते हैं। सॉरी अगर आपको मेरी भाषा खराब रही हो, लेकिन एक्चुअली में कभी-कभी बेवकूफ़ी लगती है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि लोगों को ज्ञान नहीं होता है, एस्ट्रोलॉजी में बहुत सारे लोगों को बहुत ज्ञान होता है। कुछ बड़े-बड़े पंडित ऐसे हैं जो सच में जो कुछ भी बोलते हैं काफी हद तक चीजें सही होती हैं। लेकिन अक्सर कर आपने देखा होगा मुंबई दिल्ली में कि आप मॉल में जाओ तो वहाँ पे एक एस्ट्रोलॉजर बैठे होते हैं, वो आपको जनरल टाइप की चीज़ें बताते हैं कि भाई आपको हेल्थ की परेशानी होगी, आपका मन विचलित होगा, आप थोड़ा ऐसे परेशान रहोगे, आप ऐसा कर लो तो ऐसा हो जाएगा। वो ऐसे जनरल प्रकार के पॉइंट्स बोलते हैं जो सारे इंडिविजुअल सच हो, सही होते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल आपसे बोला जाएगा कि आप हेल्थ से थोड़े परेशान रहोगे तो अगर आपको कोई बुखार आ गया, कभी दांत में दर्द हो गया तो आपको लगेगा हाँ भाई बिल्कुल सही बोल रहा मैं तो हेल्थ से बड़ा परेशान रहता हूँ। मतलब वो जनरल प्रकार की परेशानियां बताते हैं और आपको लगता है कि भाई वो जनरल प्रकार की परेशानियां आपके ऊपर फिट बैठ रही हैं। तो कई बार क्या होता है कि ये जो एस्ट्रोलॉजी है वो हमको बहुत सही लगती है, बहुत अपील करती है, बट एक्चुअली में वो उतनी अपीलिंग होती नहीं है, समझ गए ना। तो कुल मिला के यहाँ पे एक ऐसा देश, ऑथर ये बोल रहे हैं कि एक ऐसा देश जो कि मार्स पे पहुंच चुका है, वहां पे एस्ट्रोलॉजी में कोर्स शुरू की जा रहा है, ये ठीक नहीं है। और ये पहली बार नहीं जो इंडिया में ऐसा करने की कोशिश की जा रही है। 2001 में भी अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में एक ऐसा ही कोर्स चलाने की बात की गई थी, बट इतना अपोजिशन हुआ कि उस आइडिया को उस समय पे ड्रॉप कर दिया गया।
ऐसे केस में साइंटिफिक टेम्परामेंट की जरूरत है एजुकेशन के अंदर, ना कि आप एस्ट्रोलॉजी के ऊपर पूरा का पूरा एक कोर्स चला दो। अब खास बात यहाँ पे यह है कि अगर आप एस्ट्रोलॉजी का कोर्स चलाते हो तो उसमें पढ़ा क्या जाएगा, तो हॉरोस्कोप पढ़ा जाता है। तो जब एक पर्टिकुलर इंसान पैदा हुआ उस समय पे प्लैनेट्स का अलाइनमेंट कैसा था, ठीक है, ये इस बात को डिपेंड डिसाइड करेगा कि आगे आने वाले समय में एक पर्टिकुलर पर्सन की जिंदगी में क्या होगा। तो राहु, केतु, सन, इन सब चीजों को देख के, मून, इन सब चीजों को देख के आपकी कुंडली तैयार की जाती है। अब सबसे खास बात यह कि जिस समय पे आप पैदा हुए उस समय पे प्लैनेट्स के अलाइनमेंट को पढ़ा गया और उसके हिसाब से बताया गया कि आपकी लाइफ में ये होगा। और कुछ पर्टिकुलर पूजाओं के थ्रू ये बताया जाता है कि प्लैनेट्स के अलाइनमेंट के चलते जो कमियां आ रही हैं, जिसके चलते आपकी जिंदगी में प्रॉब्लम्स हैं, उनको सही भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार की चीजें यहाँ पे दी जाती हैं। अब खास बात तो यहाँ पे ये है कि एस्ट्रोलॉजी में जिन नव ग्रहों की बात होती है, उन नव ग्रहों में आपका सूरज भी आता है और मून भी आता है। अब टेक्निकली अगर आप साइंस की भाषा में देखोगे तो आप जानते हो कि सन एक स्टार है और मून एक सैटेलाइट है अर्थ का। ये एक्चुअली में प्लेनेट है भी नहीं, बट एस्ट्रोलॉजी में इनको प्लेनेट बोला गया, तो यहीं पे साइंटिफिकली चीजें गलत हो गई। बट प्लस सन एक अकेला स्टार नहीं है, ऐसे बिलियंस ऑफ स्टार्स है हमारी गैलेक्सी में। इनफैक्ट हमारे पूरे के पूरे मिल्की वे गैलेक्सी की बात करो तो वहां तो है ही, पूरे के पूरे सोलर सिस्टम में चले जाओगे तो अथा पता ही नहीं है भैया कि एंड में क्या है। तो ऐसे केसेस में आप सन के ऊपर, मून के ऊपर, राहु केतु के ऊपर डिपेंड करने लगो। राहु केतु जिनको यहाँ पे नवग्रह कहा गया है, जिनको डेंजरस प्लेनेट बोला जाता है एस्ट्रोलॉजी में, वो एक्चुअली में प्लेनेट भी नहीं है। They are points of intersection of the path of sun and moon. तो कुल मिला के बहुत अनसाइंटिफिक तरीके की चीजों के साथ ये आपकी एस्ट्रोलॉजी काम करती है। तो आप जब पैदा हुए उस समय पे क्या ओरिएंटेशन है आपके प्लैनेट्स का, ठीक है ना, किस पर्टिकुलर टाइम पे आप पैदा हुए हो, इसके बेसिस पे आपका फ्यूचर डिसाइड किया जाता है, जो काफी हद तक अनसाइंटिफिक है, ऐसा यहाँ पे ऑथर बताने की कोशिश कर रहा है। एंड में ऑथर बोल रहा है कि भाई एलन मस्क जैसे American businessman space X mission के अंदर मार्स को कॉलोनाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, ह्यूमनाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। At the same point of time he Stephen Hawkings ने बोला था कि जो मैनकाइंड का सबसे पहला टारगेट होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि भाई यूनिवर्स में एक अल्टरनेटिव हैबिटेबल प्लेनेट को ढूंढा जाए जहां पे ह्यूमंस जाके रह सकें। अब ऐसे केसेस में Pseudoscience की नहीं, हमको एस्ट्रोफिजिक्स की जरूरत है। Astrophysics is a robust scientific discipline. तो इस प्रकार के कोर्स अगर इंडिया में चले जाएं ज़्यादा बेटर रहेगा। Pseudoscience जैसे कोर्सेज, जैसे इस प्रकार का एस्ट्रोलॉजी कोर्स चलाया गया है, इससे ज़्यादा कुछ देखिए होने वाला है नहीं, ये ऑथर यहाँ पे बोल रहा है। तो ये था आज का एडिटोरियल डिस्कशन दोस्तों। आई होप आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे सीखने को मिला हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। आई होप आपको इस प्रकार की वीडियोस मदद कर रही हैं, आपको डेफिनेटली इससे हेल्प हो रही है। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर दीजिएगा। Have a great day friends, good bye and take care.